कल रात को नीन नहीं आ रही ती तो सोचा बालकनी में घूम लूँ फिर इसको देखा ये ऐसे कपड़ कौन सुखाता है यार मैंलो सुबह उठके पता चला है कि मैडम ने गाउन सुखा रखा है कहते हैं पड़ोसी सबसे नजदी की रिष्टेदार होता है लेकिन पड़ोसी अपनी पर आए तो वो रिष्टेदार जिस काम के लिए कुख्यात होता है वो भी कर सकता है माने जीना हराम इस वीडियो में ऐसा ही नज़र आया गाउन ने हॉरर इन टाउन टाइप से सीन कर डाला वीडियो असल में किसने बनाया ये सर्च करने पर भी नहीं मिल पाया प्लीज किसी को पता चले तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा एक फैक्ट चेक वाला टास्क आपको दे दिया एक टास्क और दे देता हूँ जनता को काम बाटने के मामले में मोदी जी से कम नहीं हूँ मार सकते हैं ऐसे जो पीम पे मार सकते हैं स्कैंडलाइजड मत होई ये तो टास्क है जो सोशल मीडिया पर पोस्टर बनकर चल रहा है कहा जा रहा है कि अपनी आखे बंद करिए और टाइप कीजिए जिनको टंकना आता है टाइपिंग आती है उनके लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है आप क्या थाइप कर पाते हैं अगर आपको नहीं आता कमेंट बॉक्स में पोस्ट करके डालिएगा प्लब कमेंट बॉक्स में पेस्ट करके डालिएगा लिखिएगा फिर पेस्ट कीजिएगा हाई मैं ना मैं आशीश और आप देख रहे हैं दीललन टॉप एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है सोशल लिस्ट करते हैं बात आज के शो में क्या है खास अंकित बयान पुरिया का 75 हार्ड चैलेंज 75 हार्ड चैलेंज हो गया इतना वाईरल क्यों प्रकाश राज ने पीम का मजाक उड़ाया था क्या भारी पढ़ गई बात फिर क्या सफाई दी घोडे घूमे खुले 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 गधे खा रहे रस गुले और पिक उड़े में करेंगे बात योगा से आपकी समस्या हरने वाली यूजर की सबसे पहले करते हैं बात इंस्टाग्राम पर आजकल भयानक वाईरल यूजर की नाम है उनका अंकित सिंग और अकाउंट है अंकित बायन पुरिया शायद यही गाउं का नाम हो उसकरण से उनके अकाउंट का नाम हो अगर मैंने गलत पढ़ा हो तो माफ करिएगा वो सोशल मीडिया पर बहुत चलने वाले 75 हार्ड चैलेंज को पूरा कर रहे हैं उससे जुड़े वीडियोज डालते हैं और बीते हफते भर से इंस्टाग्राम पर चाये हुए हैं इसका कारण बस यह नहीं है कि उनका हर वीडियो 20-30-40 या कुछ वीडियो करोणों लोग देख रहे हैं उनके वाइरल होने का कारण है कि अब उनके वीडियोज पर भारी मीम भी बन रहा है और यह वीडियो जोंका मजाक नहीं उडा है उनके द्वारा की गई पनी क्यारेक्टर्स के वीडियोज लागा के मज़े लिए जा रहा है आगे पढ़ने के पहले आपको 75 हार्ड चैलेंज के बारे में बता दें, इंटरनेट पर ये चैलेंज इन देनों खूब चल रहा है, इसमें 75 दिनों के लिए चैलेंज लेने वाले को कुछ काम करने होते हैं, और इन में इसे कोई काम छोड़ा नहीं जा सकता, जैसे एक बनने पढ़ना होता है, हर दिन एक प्रोग्रेस वाली सेलफी लेनी होती है, टिक टॉक से इसका प्रसार हुआ और 69 सेकेंड के वीडियो जिए भारत में भी इसका खूब प्रचार हुआ, बढ़िया चीजें जो करें उसके लिए मेंटल फिटनेस प्रोग्राम जैसा है, ज प्रेज में कहीं से मोर्ग आ जाना, धूप में वरकाउट करते हुए दूप को I don't care कहना, गीता पढ़ना, उसको समझाना, सब कुछ चंता फैन हुई पड़ी है हर चीज की, अब जैसे लोग अंकित की पोस्ट पर जाकी लिखने लगे हैं कि अंकित भाई थिंक्स ही इज आगी, इसका क्या कारण है आगे बताते हैं आपको, अंकित के दिन भर के काम देखकर लोग मजे लेते हुए लिखते हैं कि भाई के पास लगता है दिन में 30 गंटे होते हैं, 30 गंटे से भी जादा है, हमारा 24 गंटा कम पढ़ता है, कोई कहता है चैलेंज जैसा करो कि पूर 50 लाख लोगों ने देखा, किसी ने इसको जेठालाल से जोड़ के दिखा दिया, उसको भी 30 लाख लोगों ने देखा, मीम्स से पीम्स भी कहां बच पाए हैं, पीम मोदी के योगा और एक्सरसाइज के फुटेज लगा के उन्हें भी 75 हाड चैलेंज करा दिया गया, पॉ पहले टाइप के अक्टर्स में एक यह होते हैं, जो सरकारों की तारीफ करने बैठेंगे, तो सरकार को भी लगने लगेगा कि ज्यादा हो रहा है, इतना काम तो हम करते भी नहीं हैं, जितना अगला तारीफ किये जा रहा है, फिर आते हैं वैसे एक्टर, जो सरकार की बुर लोग स्पीट का एक मतलब निकाल के भरपूर खरी खोटी सुना चुके थे वैसे तो आलोचना उनकी अक्सर होते रहती है लेकिन इस बार लोग पॉलिटिकल जुकाव भूल कर विशुद्ध आलोचना करते मिले उन्होंने एक टी अंकल नाम से मशुहूर कैरिकेचर की तस्वीर डाल के लिखा लोगों ने समझा कि ये पीम का मजाक उड़ाया जा रहा है और उसी के आधार पर रियक्शन आने लगे लोगों ने लिखा कितना और नीचे गिरोगे माना कि मोदी जी से नफरत है पर देश से नफरत क्यों चन्रयान तीन मिशन देश के इसरों के साइंटिस्ट की मेनत है उसका मजाक उड़ाते हो शर्म नहीं आ रही एक यूजर ने लिखा प्रकाश राज कभी भी नफरत को अपने उपर इतना हावी ना होने दे कि आप अपने देश और अपने लोगों की प्रगती उपलब्धियों और प्रयासों से नफरत करने लगे ये तुम्हारे जीवन के बहुत ही दुखत बरबादी के लक्षन है कॉमेडियान अपूरु गुप्ता ने लिखा कि नफरत के साथ यही समस्या है कि एक बार जब आप किसी से नफरत करना शुरू कर देते हो तो अंत में आपकी नफरत इतनी मजबूत हो जाती है कि आप हर किसी से नफरत करने लगते हो आप व्यक्ति विचार धारादेश के उपलब्धी के बीच अंतर भूल गये हो सबको आप एक नजर से देखने लगे हो एक प्रतिभाशाली एक्टर को इस तरह का विखार करते हुए देखना काफी दुख़द है अब बताओ कॉमेडियन्स को सीरियस बातें कहनी पड़ रही है क्या दिन देखने को मिल रहे है बाद में खेर प्रकाश राज ने सफाई दी कहा कि नफरत को बस नफरत दिखती है मैं आर्मस्ट्राउन के समय के एक जोग की बात कर रहा था केरल के अपने चायवाले को सेलिब्रेट कर रहा था ट्रोल्स ने किस चायवाले को देख लिया अगर तुम्हें जोग समझ में नहीं आता तो जोग तुम पर है grow up hashtag just asking घोडों को नहीं मिल रही घास गधे खारे चेवनप्रास वाली कहावत आपने सुनी होगी पर कभी ऐसा देखा नहीं होगा ऐसा एक ही क्षेत्र में आप देख सकते हैं कौन सक्षेत्र है वो मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मुझको नहीं पता आप बहतर जानते होंगे चान प्रासना सही गधे गुलाब जावन खाते दिखे हैं अजब MP से ही ऐसी ख़बर और वीडियो आ सकता था वहीं के मंदसवार से ऐसे वीडियो आए है टोटका है बिसिकली अच्छी बारिश रोनी की खुशी में मंदसवार रवार्ड कर्मांग 26 की इलाके में यह सब काम हुआ है लोगों की ऐसी माननेता है कि बारिश हो जाए उसके बाद गधे को कुछ अच्छा खिलाओ पहले माननेता माननो और फिर बारिश खोने पर गधे को कुछ खिलाओ थोड़ा मैं कंफ्यूज हो गया पर ऐसी कुछ माननेता है तो लोगों की माननेता पर क्या ही कुछ कहना लेकिन गधों की तो मौज हो गई गधों की ही तो मौज है आज कल सोशलिस्ट में अब बारी है पिक ओफ देकिया और आज का हैंडल है योगिक अंडर स्कूर हैक्स इसके पीछे हैं सनिकधा भारतवाज पहले इंडियन एर फोर्स में थी अब सर्टिफाइड योगा टीचर है अपने हैंडल पर योगा से जुड़ी जानकारियां और हर्ब सोशलिस्ट में इतना ही कल होगी फर से मुलाकात तब तक के लिए हम चले टाटा